जा कि उसका result वो एक डेड़ महिने के अंदर अंदर वो दे देंगे। अपिक्षा है कि 15 दिसंबर तक वो इसका result दे दें और 15 दिसंबर के बाद फिर जो post wise इनमें से किस post पर किसको अपना अप्लाई करना है वो अट आइज में निखलेगी। उसके साफ से जो past candidate हैं उन past candidate व तो उनको एक मौका दिया जाएगा four times number of post के साफ से हर एक department के लिए हर एक post के लिए उनको एक exam देने के लिए और बुलाया जायागा। उस exam में उन लोगों के पास करने के बाद फिर उनकी selection final हो जाएगी no interview इसके बाद group D का धी यह सारी process होने के बाद लगवच्छे में इस process में लग जाएंगे फिर group D का एक और exam इसी प्रकार से भी आ जाएगा उसमें कोई दूसरा exam नहीं होगा केवल merit के अधार पर जो priority उन्होंने department के दियो ही होगी उस department की priority के साफ से जो ऊपर के जो merit के टॉप के जो लोग है as per number of seats उनको selection card दे दिया जाएगा इस प्रकार का अधार का अधार कम